नमस्कार बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपनी क्लास अनिता शिक्षा में। जैसा कि हम लोगों ने कल हमारी लाइव क्लासेस की सीरीज़ को स्टार्ट किया है, आप लोग इस चैनल पे अपने English की पढ़ाई बहुत इजीली कर पाएंगे। आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं प्रोज सेक्शन। अगर आप लोग बिल्कुल नए हैं तो आप लोग कल का जो live class का वीडियो अपलोड हो चुका है वो आप देख लीजिएगा, जिसमें मैंने आपको poem पढ़ाई है A Photograph, ताकि आपको वो जो poem है वो अच्छे से समझ में आ जाए। आज हम पढ़ने वाले हैं आपकी Hornbill बुक का, जो आपकी टेक्स्ट बुक है उसका चैप्टर नंबर 1। जैसा कि आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये आपकी Hornbill बुक का कवर पेज है। और अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा चैप्टर। जैसा कि आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये आपका कंटेंट पार्ट है। सबसे पहले जब भी हम कोई इस काम शुरू करते हैं तो पहले हमें उसका थोड़ा सा रोड मैप बना लेना चाहिए कि हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो उसी लिए मैं आप लोगों को ये आपका कंटेंट पार्ट एक बार शो कर देती हूँ कि आपको Hornbill बुक का जो प्रोज सेक्शन है और जो पोइट्री सेक्शन है उसमें टोटल कितने चैप्टर्स पढ़ने हैं। कंटेंट में आप ये देखिए 5 चैप्टर्स आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। आगे आपको 6, 7, 8 चैप्टर आगे इसमें दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद में हम करेंगे राइटिंग स्किल्स के बारे में पूरा डिटेल में स्टडी। तो जैसा कि आप लोग कंटेंट पार्ट में देख पा रहे हैं, हम स्टार्ट करेंगे हमारे first chapter a portrait of a lady, जो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ। A Photograph poem हम कल कर चुके हैं, आप उसका वीडियो देख लीजिएगा। सबका स्वागत है बहुत बहुत, और जैसे जैसे बच्चे आते जा रहे हैं सबको गुड आफ्टरनून। अब चलिए स्टार्ट करते हैं chapter the portrait of a lady. जैसे जैसे आप आते जाएं आप लोग ज्वाइन करते रहिए, हम चैप्टर को कंटिन्यू कर लेते हैं। The portrait of a lady, एक महिला का रूप चित्र, ये खुशवंत सिंह जो राइटर हैं उनके द्वारा लिखा गया चैप्टर है। और इस पाठ के द्वारा जो लेखक हैं वो अपनी दादी जी से हमारा परिचय कराते हैं और बताते हैं कि जो उनकी दादी माँ हैं वो किस तरह की दिखती हैं और उनका उनके साथ कैसा लगाव है और कितने सालों से वो उनको इसी रूप में देख रहे हैं, कोई भी चेंजेस नहीं दिखाई दे रहे उनके दादी के स्वरूप में। तो देखिए वो कहते हैं जिस तरह की मेरी दादी जी हैं वैसे ही हर किसी की घर में दादा दादी बुज़ुर्ग लोग होते हैं और आपने उनके चेहरे के ऊपर बहुत सारी झुर्रियाँ भी देखी होंगी, तो आपको भी ऐसा लगता होगा कि शायद हमेशा से ये लोग ऐसे ही हैं। हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि वो लोग कभी जवान रहे होंगे या कभी अपने जवानी के दिनों में या बचपन में वो खेला भी करते थे। तो ये सब चीज़ें हमारे लिए इमेजिन करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, वैसे ही लेखक को भी लगता है। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। My grand mother यानी कि मेरी दादी जी, लाइक एवरीबडीज़ ग्रैंड मदर यानी कि जैसे कि हर किसी की दादी होती है वैसे, वॉज एन ओल्ड वुमेन, वो एक वृद्ध महिला थी यानी बूढ़ी औरत थी। She had been old and wrinkled from the twenty years, और वो ऐसा कहते हैं कि लगभग 20 साल से मैं इनको वैसे ही देख रहा हूँ कि इनके चेहरे पर रिंकल्ड का मतलब होता है झुर्रियाँ पड़ी हुई हैं और ये उतनी ही बूढ़ी दिखाई दे रही हैं, मुझे 20 साल से एक जैसी ही दिखाई देती हैं, कोई परिवर्तन नहीं दिखाई दे रहा। That I had known her, यानी कि जब से मैंने पैदा हुआ हूँ, जब से मैंने उनको देखा है, वो मुझे बिल्कुल ऐसी ही दिखाई दी हैं। People said that she had once been young and pretty. लोग ऐसा कहते हैं कि किसी ज़माने में वो बहुत ही खूबसूरत हुआ करती थी और युवा भी थी। यंग यानी युवा और प्रिटी यानी खूबसूरत। And had even had a husband, और ऐसा भी कहते हैं कि उनके एक पति भी थे। बट लेकिन that was hard to believe, यानी कि लेकिन मेरे लिए इस बात पर भरोसा करना थोड़ा मुश्किल है। माई ग्रैंडफादर्स पोर्ट्रेट, मेरे दादाजी का जो चित्र है, रूप चित्र जो है, पोर्ट्रेट जो है, hung above the mantel piece in the drawing room, क्योंकि जो मेरे दादाजी का जो चित्र है यानी जो फोटो है, वो ड्राइंग रूम का मतलब होता है स्वागत कक्ष, और मेंटल पीस का मतलब होता है जैसे चिमनी वाली अंगीठी जो होती है उसके ऊपर बनी हुई जो ताक होती है। जैसा आप लोगों ने देखा होगा कि जहाँ बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है वहाँ दीवार पे साइड में एक उभरा हुआ सा बनाया हुआ होता है जिसके अंदर की आग जलाते हैं जब बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, तो उसको मेन बोलते हैं मेंटल पीस। उसके ऊपर उनके दादाजी का जो चित्र है वो लगा हुआ था। He wore a big turban and loose fitting clothes. अब वो अपने दादाजी के बारे में बताते हैं कि वो किस तरह के कपड़े पहना करते थे। तो वो कहते हैं वह एक बहुत बड़ा सा साफा और ढीले ढाले जो कपड़े हैं वो पहना करते थे। His long white beard covered the best part of his chest and he looked at least a hundred year old. यानी कि उनकी जो बहुत लंबी और सफ़ेद जो दाढ़ी है वो उनके वक्ष स्थल के काफ़ी हिस्से को, यानी उनके जो छाती का जो काफ़ी हिस्सा था उसको घेर लेती थी, पूरा कवर कर लेती थी, और वो देखने से ऐसा लगता था कि वो उनकी उम्र कम से कम लगभग सौ वर्ष दिखाई देती थी उस चित्र में, सौ वर्ष के वो लगभग रहे होंगे। आगे देखिए, he did not look the sort of person who would have a wife और चिल्ड्रन। वो इस तरह के व्यक्ति तो नहीं लगते थे देखने से, जैसे कि कोई उनके पत्नी रही होगी या उनके बच्चे होंगे, मतलब उनके चित्र को देख के ऐसा महसूस नहीं होता था। He looked as if he could only have lots and lots of grandchildren. वो ऐसा लगता है देखने से जैसे कि उनके बहुत सारे पोते पोतियाँ हो सकते हैं, क्योंकि उनका जो चित्र है वो इस तरह से ही दिखाई देता है। आप लोगों के घर पे भी बुज़ुर्ग होंगे तो आप लोगों को अपने दादा दादी से भी प्यार होगा, तो आप लोगों को कुछ इस तरह की चीज़ें रिजेंबल लगती हैं उनके साथ कि हाँ हमने भी कुछ ऐसा महसूस किया है। अगर किया है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं चैप्टर पढ़ते पढ़ाने के बाद उसमें साथ साथ में आपको कमेंट के जवाब भी दे दूँगी रिटर्न में। तो चलिए आगे चलते हैं। For my grandmother being young and pretty, as for my grandmother, यानी कि जैसा कि वो कहते हैं कि जहाँ तक मेरी दादी माँ का सवाल है कि वो बहुत ज़्यादा युवा तथा सुंदर हुई होंगी, रहती रही होंगी अपने ज़माने में, ये जो विचार है, the thought was most revolting, लेकिन ये जो विचार है ये मुझे काफ़ी विद्रोही विचार लगता है। यानी कि जब मैं अक्सर उनके बारे में इस तरह की बात सोचता हूँ तो ये मेरे मन में बड़ी हलचल सी पैदा कर देता है, रिवोल्टिंग कर हो जाता है, थोड़ा हलचल महसूस करता हूँ मैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, मन मन नहीं मानता कि वो भी कभी युवा रही होंगी, जवान रही होंगी। She often told us of the games she used to play as a child, और वो हमें अक्सर अपने खेलों के बारे में भी बताया करती थी। जब वो बच्ची थी तब वो कौन-कौन से खेल खेला करती थी। That seemed quite absurd. तो वो कहते हैं लेकिन जब वो अपने बाल्यावस्था के बारे में बताती थी तो ये जब वो छोटी बच्ची थी तो इन क्रियाओं के बारे में जब वो बताती थी तो थोड़ा भद्दा सा लगता था, और एब्सर्ड यानी भद्दा और undignified on her part. We treated it like the fables of the prophet she used to tell us. इसको थोड़ा ध्यान से समझिए, इसमें थोड़े से डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं, मैं दोबारा से आपको दिखाती हूँ। That seemed, seemed का मतलब होता है ऐसा लगता था, क्वाइट एब्सर्ड कि काफ़ी भद्दा लगता था ये बात सुन के, and undignified on her part, और बहुत ही असम्मानीय सा दिखाई पड़ता था जब मैं उनकी बात करता हूँ कि उनके बारे में ऐसा सोचना। And we treated it like the fables, तो हम ऐसा, आ, क्योंकि हम तो उनको ना पैगंबरों की कथाओं के रूप में समझते थे। Of the prophet she used to tell us, जैसे कि आ, वो पैगंबरों की जो कथाएं हैं जो वह हमें सुनाया करती थी उस तरह से हम उनको समझते थे। तो इस तरह की कल्पना करना कि वो कभी युवा रही होंगी, कभी खूबसूरत रही होंगी, थोड़ा अजीब सा लगता था लेखक को।
नेक्स्ट देखिए, she had always been short and fat and slightly bent. और अब उनका बारे में वो बताते हैं कि वो अधिकतर किस तरह की दिखाई देती थी। She had always been short, fat and slightly bent, कि वह हमेशा से छोटी सी, मोटी सी तथा झुकी हुई सी दिखाई देती थी। Her face was a criss cross of wrinkles running from everywhere to everywhere. और उनका जो चेहरा था वो सभी तरफ से, यानी झुर्रियों की डिज़ाइनदार लकीरों से भरा हुआ था और एक तरफ से दूसरी तरफ, दूसरी तरफ से और आगे की तरफ, इस तरह से वो लकीरें उनके चेहरे पे दिखाई देती थी। समझ में ही नहीं आता था कहाँ से कहाँ जा रही हूँ। No, we were certain she had always been, नहीं, हमें बिल्कुल विश्वास था कि वह हमेशा से वैसी ही थी। We had known her old, so terribly old that she could not have grown older. यानी कि वो ये कहते हैं कि जब से हम उनको देख रहे हैं वो हमेशा से ही वैसी ही दिखाई देती थी जैसा कि हम उनको जानते थे। वो बूढ़ी थी, वृद्ध थी और old, so terribly old that she could not have grown older and had stayed at the same age for twenty years. Uh, मतलब बूढ़ी और इतनी ज़्यादा भयानक रूप से बूढ़ी थी वो कि इससे ज़्यादा बूढ़ी नहीं हो सकती थी। और पिछले बीस वर्षों से ऐसे लगता था कि जो उनकी एज है, जो उनकी उम्र है, वो वहीं पर ठहर गई है। Stayed at the same age for twenty years, कि उनकी उम्र वहाँ बीस साल से वहीं रुक गई है, वैसे की वैसी ही वो दिखाई देती हैं, बूढ़ी थी, बूढ़ी ही दिखती हैं। She could never have been pretty but she was always beautiful. वो ये कहते हैं कि वो वह कभी भी सुंदर नहीं हो सकती थी, लेकिन वो हमेशा ही आकर्षक दिखाई देती थी, ये लेखक का मानना है। She hobbled about the house in spotless while with one hand resting on her waist to balance her stoop and the other telling the beads of her rosary. तो ये जो हमने अभी लाइन पढ़ी, इसमें फिर वो ये बताते हैं कि वह कभी भी सुंदर नहीं हो सकती थी, लेखक ऐसा मानता है, पर आकर्षक दिखाई देती थी। वह बिल्कुल सफ़ेद, यानी कि वो हमेशा स्पॉटलेस, स्पॉटलेस मतलब होता है जिसके ऊपर किसी भी तरह का कोई भी दाग धब्बा ना हो। She hobbled about the house, यानी वो घर में इधर से उधर घूमती रहती थी और उनके जो कपड़े थे वो बिल्कुल स्पॉटलेस वाइट, यानी बिल्कुल सफ़ेद रंग के बिना दाग धब्बों के कपड़े पहने हुए, और वन हैंड, अपना एक हाथ रेस्टिंग ऑन हर वेस्ट, जिसको वो अपने कमर के ऊपर संभाल के रखती थी, टू बैलेंस हर स्टूप, ताकि वो अपने हाथ से अपने वजन को कंट्रोल कर सकें, कमर पर रखे हुए होती थी। और एंड द अदर, और दूसरा जो उनका हाथ था, telling the beads of her rosary, वो जो उनके हाथ में भजन करने वाली जो माला थी, उसको फेरती रहती थी। हर सिल्वर लॉक्स, सिल्वर लॉक्स का मतलब होता है कि उनके जो बाल हैं उनको सिल्वर कलर का बताया गया है कि चांदी के जैसे जो उनके बाल जो थे, लॉक्स मतलब होता है चोटियाँ, वर स्कैटर्ड अनटाइडली, वो जो उनकी चोटियाँ थी वो अव्यवस्थित तरीके से पूरी की पूरी जो है, अनटाइडली मतलब होता है सही तरीके से नहीं थी, फैली हुई सी लगती थी। कहाँ पर? Over her pale puckered face, और वो चोटियाँ जो हैं अव्यवस्थित तरीके से उनके पीले और झुर्रियों वाले चेहरे पर, पेल मतलब होता है पीला और प्लकर्ड का मतलब होता है पकड़ फेस का मतलब होता है झुर्रियों से पका हुआ, यानी झुर्रियों वाले चेहरे पर वो फैली रहती थी। एंड हर लिप्स, और उनके जो होठ थे वो constantly moved in inaudible prayer, और होठ हमेशा लगातार, कॉन्स्टेंटली का मतलब होता है लगातार, होठ जो है उनके सदैव ही निरंतर अस्पष्ट बोलों में, यानी वो कुछ बोलती रहती थी, प्रार्थना करती रहती थी, भजन गाती थी, हिलते रहते थे। यस she was beautiful, हाँ वह बहुत सुंदर थी। She was like the winter landscape in the mountains. अब वो क्या कहते हैं अपनी दादी जी के लिए कि she was beautiful, वो खूबसूरत थी। She was like the winter landscape in mountains, यानी कि वह पर्वतों के बीच जो ठंडी का जो मौसम होता है उसमें जैसे प्राकृतिक तस्वीर के समान दिखाई देती थी। क्यों? An expanse of pure white serenity, breathing peace and contentment. क्योंकि an expanse of pure white serenity मतलब फैलाव, लग, ऐसा उनके चेहरे को देख के ऐसा लगता था कि प्योरिटी का यानी पवित्रता और शांति जो है वो उनके चेहरे पर विस्तार कर रही हो, फैल गई हो, और वो बहुत ही कंटेंटमेंट मतलब होता है संतोषी सी लगती थी चेहरे से। और जब वो सांस लेती थी, serenity breathing peace and contentment, क्या मतलब वो हमेशा शांति से और संतोष से ही सांस लेती रहती थी, यानी कि उनको किसी चीज़ की कोई हड़बड़ाहट नहीं थी। She was she was like a pure snow, जैसे बर्फ़ नहीं होती बिल्कुल एकदम प्योर होती, वैसे उनका चेहरा लगा दिखाई देता था। तो कैसा लग रहा है आपको चैप्टर? अगर अच्छा लग रहा है तो बीच में आप लोग जो बच्चे देख रहे हैं वो सारे के सारे थम्स अप सेंड करेंगे कि हाँ आपको यहाँ तक का चैप्टर समझ में आ गया है, ताकि मैं इसको आगे कंटिन्यू करूँ। मैं देखती हूँ कौन-कौन बच्चा फटाफट से रिप्लाई करता है।
वेरी गुड, तो समझ में आ गया आपको, है ना। तो चलिए आगे पढ़ते हैं। My grandmother and I were good friends, यानी मेरी दादी माँ और मैं बहुत अच्छे दोस्त थे, दोस्त थे यानी मित्र थे। My parents left मी, मेरे पिताजी छोड़ गए थे मुझे, विथ हर, उनके साथ, when they went to live in the city, जब वो शहर में रहने के लिए गए, सिटी मतलब शहर। And we were constantly together, और जब वो मुझे वहाँ पे छोड़ के गए तो कॉन्स्टेंटली का मतलब होता है निरंतर, तो हम लोग टुगेदर का मतलब होता है साथ साथ, तो मैं और मेरी दादी निरंतर साथ साथ उस समय रहे। She used to wake me up, अब जब हम साथ रहते थे तो वो क्या क्या करती थी बता बता रहे हैं वो कि वो मुझे सुबह जगा दिया करती थी, wake wake me up in the morning, यानी मुझे सुबह जल्दी उठा दिया करती थी। And get me ready for school, और उसके बाद वो मुझे सुबह उठाने के बाद में विद्यालय के लिए यानी स्कूल के लिए तैयार करा करती थी। She said her morning prayer, और उसके बाद में वो अपनी जो सुबह की प्रार्थना थी, मॉर्निंग प्रेयर थी, उसको बोला करती थी। In the monotonous sing song while she bathed and dressed me in the hope that I would listen and get to know it by heart. अब जब वो सुबह सुबह भजन गाया करती थी, अपनी प्रार्थना करती थी, तो वो उनके मन में एक आशा रहती थी, और वो आशा क्या रहती थी, वो ये सोचती थी कि she said her morning prayer in monotonous sing song while she bathed and dressed me. जब वो मुझे नहलाती और कपड़े पहनाती थी तो वो लगातार अपने भजन जो थे उनको गाती ही रहती थी। इन द होप, होप का मतलब होता है उम्मीद, इस उम्मीद में दैट मतलब होता है कि I would listen and get to know, मैं उनको सुनूंगा, उनकी प्रार्थनाओं को, और उनको जानूंगा, it by heart, और उसको फिर मैं याद भी कर लूँगा, यानी मुझे वो कंठस्थ हो जाएंगी। लर्न बाय हार्ट यानी आ, मेरे को वो कंठस्थ हो जाएंगी। आई लिसन्ड, मैं सुनता था, because क्योंकि I loved her voice, मुझे उनकी आवाज़ बहुत पसंद थी, इसलिए मुझे उनकी आवाज़ बहुत प्यारी लगती थी, तो मैं उनको सुनता था। But never bother to learn it, लेकिन मैंने कभी भी उनको याद करने की कभी भी चिंता नहीं की। बॉदर्ड यानी चिंता करना, मैंने कभी ये नहीं सोचा कि मैं इसको याद भी करूं जो मेरी दादी मुझे प्रार्थनाएं सुनाती थी। Then she would fetch my woolen wooden slate, और उसके बाद वो क्या करती थी, then she Would fetch my wooden slate, और उसके बाद में वो मेरी जो लकड़ी की तख्ती थी जिससे कि slate which she had already wash, जिसको पहले ही धो चुकी थी, लकड़ी की जो तख्ती, वुडन स्लेट, फेच का मतलब होता है पकड़ना, and plastered with yellow chalk, उसको पकड़ती थी और उसको फिर आ, पीले रंग की या पांडु मिट्टी होती है, एक येलो चौक जो होती है उसको पांडु मिट्टी बोलते हैं, उससे वो पोत देती थी। A tiny earthen ink pot, और उसके बाद में एक छोटी सी मिट्टी की दवात, अर्दन इंक पॉट मिट्टी की दवात, अर्दन यानी मिट्टी की, इंक पॉट यानी दवात, एंड अ रेड पेन, और उसके साथ एक लाल रंग का पेन यानी कलम वो उसके साथ ले लेती थी। Tie them in all in a bundle, और उन सबको वो एक बंडल में बांधती थी। It to me, और वो मेरे को पकड़ा देती थी, मेरे हाथों में दे देती थी। After a breakfast of a thick, और वो ये सब वो कब करती थी, जब वो मुझे थोड़ा नाश्ता करा देती थी। आफ्टर ब्रेकफास्ट, नाश्ता कराने के बाद, stale chapati with a little butter, और खाने में क्या देती थी वो उनको, स्टेल मतलब होता है जो रात की बनी हुई होती है रोटी, जिसको हम जो बासी रोटी भी बोल सकते हैं, वो सुबह सुबह उनको देती थी रात की रोटी, और उसके साथ में थोड़ा सा मक्खन, लिटिल बटर यानी मक्खन, और एंड शुगर, और उसके ऊपर थोड़ी सी चीनी जो है स्प्रेड ऑन, उसके ऊपर फैलाई हुई होती थी। We went to school, और उसके बाद हम कहाँ चले जाते थे, विद्यालय चले जाते थे। हम दोनों साथ साथ में विद्यालय स्कूल जाते थे। She carried several stale chapatis with her for the village dog, और साथ में वो जो और बची हुई जो रोटियां होती थी उन सारी रोटियों को वो साथ में ले लेती थी, और गांव के कुत्तों को वो उन चपातियों को खिलाती थी, तो वो साथ में ले लेती थी। मज़ा आ रहा है ना बच्चों चैप्टर पढ़ के? चलिए आगे देखते हैं। My grandmother always went to school with me, मेरी दादी जी हमेशा मेरे साथ स्कूल जाती थी। Because, क्योंकि the school was attach to the temple, क्योंकि जो स्कूल है वो जो मंदिर था उसके बिल्कुल पास में था, उससे अटैच था, जुड़ा हुआ था। The priest taught us the alphabet, और जो पुजारी जो थे वो हमें वर्णमाला के अक्षरों का ज्ञान देते थे। एंड द मॉर्निंग प्रेयर, और प्रातःकाल की जो सुबह की जो प्रार्थनाएं होती थी वो भी करवाते थे। While the children sat in rows, और जिस समय सब बच्चे पंक्तियों में बैठ जाते थे, रोज़ में, पंक्तियों में, on either side of the veranda, जो बरामदा था उसके दोनों तरफ कतारों में बैठ जाते थे।
Singing the alphabet और the prayer in chorus, और फिर वो बैठ के कतार में या तो बच्चे वर्णमाला के अक्षरों को पूरा एक साथ सामूहिक रूप से ज़ोर ज़ोर से बोलते थे या फिर प्रार्थना को गा, एक साथ गा गा कर बोलते रहते थे। कोरस में मतलब एक साथ सब मिलके गाना। My grandmother sat inside reading the scriptures, और उस समय मेरी जो दादी थी वो अंदर की और बैठकर अपना जो धार्मिक ग्रंथ है, उस पुस्तक है, उसको पढ़ती रहती थी। स्क्रिप्चर्स यानी धार्मिक ग्रंथ। When we had both finished, और जब हम दोनों इस अपने अपने काम को समाप्त कर लेते थे, we would walk back together, और फिर हम लोग साथ साथ में वापस आ जाते थे, यानी हम वापस घर के लिए साथ साथ चल देते थे। This time the village dogs would meet us at the temple door, और उस समय हमारे को गांव के कुत्ते हमें मंदिर के दरवाजे पर मिल जाते थे। They followed us to our home, वो हमारे को अपने घर तक हमारा पीछा करते थे, साथ साथ चलते थे। Growling and fighting with each other for the chapatis we threw to them. अब वो पीछा क्यों करते थे? वो ग्राउलिंग करते थे। ग्राउलिंग का मतलब होता है आ, आपस में वो उन रोटियों के लिए गुर्राते थे, एंड फाइटिंग, और लड़ते भी रहते थे। तो ग्राउलिंग और फाइटिंग का मतलब होता है गुर्राना और फाइटिंग का मतलब होता है लड़ना, क्योंकि वो जो रोटियां मेरी दादी उनको देती थी उन रोटियों के लिए वो आपस में लड़ते और गुर्राते रहते थे। When my parents were comfortably settled in the city, यानी जब मेरे माता पिता बहुत ही आराम से कंफर्टेबली बस गए शहर में, दे सेंट फॉर अस, उन्होंने हमें भी वहाँ बुलवा लिया। That was a turning point in our friendship, तो वो जो समय था वो हमारे बीच में एक निर्णायक बिंदु रहा। ये टर्निंग पॉइंट वर्ड जो है वो आप देखिए ध्यान से, इसको आप याद कर लीजिएगा कि टर्निंग पॉइंट कब आया लेखक की लाइफ में। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा और मैं भी आपसे पूछूंगी। तो टर्निंग पॉइंट क्या था, यानी निर्णायक बिंदु, यानी परिवर्तन लाने वाला जो बिंदु था वो लेखक की लाइफ में कौन सा था। तो ये वो टर्निंग पॉइंट था जब वो लोग गांव से शहर में आए उस समय। Although we share the same room, अब लेखक क्या कहते हैं कि हालांकि हमारे दोनों जनों के बीच में, मतलब हालांकि मतलब होता है यद्यपि, कि we share the same room, कि यद्यपि हम लोग एक ही कमरा जो है उसको बांट रहे थे, यानी शेयर कर रहे थे, यानी एक ही कमरे में रहते थे।
My grandmother no longer came to school with me. लेकिन अब क्या चेंज आया? सबसे पहला चेंज ये आया कि अब जो दादी जो थी वो टर्निंग पॉइंट आने के बाद में क्या हुआ कि जो दादी थी no longer came to school with me, यानी अब जो मेरी दादी है वो मेरे साथ स्कूल तक नहीं जाती थी। ठीक है, तो शहर में आते ही सबसे पहला ये परिवर्तन आया। I used to go to an English school in a motor bus. और लेखक जो है वो अपना विद्यालय कैसे जाते थे? आई यूज टू गो, यानी लेखक कहते हैं कि मैं एक मोटर बस में बैठकर स्कूल जाता था। और स्कूल भी कैसा कैसा था वो? English स्कूल था। English स्कूल में वो जाने लग गए। फिर क्या हुआ? देयर वर नो डॉग्स, और उसके बाद में वहाँ पर कुत्ते भी नहीं थे। There were no dogs in the streets and she took to feeding sparrows in the country yard of our house. तो क्योंकि वहाँ पर जब हम शहर आ गए तो कुत्ते भी नहीं थे और उन्होंने शहर के जो हमारा मकान था उसके प्रांगण में बर्ड्स को, यानी गोरैया जो चिड़िया होती है उसको चुग्गा डालना शुरू कर दिया था दादी जी ने। तो टर्निंग पॉइंट जो है वो हमारा पूरा यहाँ से स्टार्ट होता है कि हालांकि हम लोग एक कमरा शेयर करते थे, लेकिन वो ना मेरे साथ अब स्कूल जाती थी, मैं English स्कूल में जाने लग गया था और मैं बस में जाता था और वहाँ कुत्ते नहीं थे, तो दादी जी ने कुत्तों की जगह अब स्पैरोज़ को, जो रोटी के जो टुकड़े थे उनकी जगह अब वो गोरैया जो चिड़िया थी जो आंगन में आती थी उनको वो रोटी डालने लग गई थी। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ये पूरा आपको याद कर लेना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं, मार्क करते जाइए जैसे जैसे मैं बता रही हूँ आपको, तो आप जब दोबारा चैप्टर पढ़ेंगे बहुत ईजी और अच्छा लगेगा आपको। As the years rolled by we saw less of each other. अब लेखक ये कहते हैं कि जब इसी तरह से जब आगे से आगे वर्ष बीतते चले गए, हम लोग एक दूसरे को बहुत आ, कम ही मिल पाते थे। For some time she continue to wake me up. पहले तो कुछ समय तक उन्होंने मुझे ज, मेरे को जगाना जारी रखा। And get me ready for school, और वो मुझे स्कूल के लिए तैयार भी करती थी। When I come back she would ask me what the teacher, और जब मैं विद्यालय से when I come back यानी जब मैं वापस आता था तो वो मुझसे पूछा करती थी, she would ask me what the teacher, कि वो पूछती थी कि टीचर ने तुम्हें, टीचर हैड टॉट मी, कि टीचर ने मुझे क्या पढ़ाया है, वो मुझसे पूछा करती थी। I would tell her English words and little things of western science and learning. अब देखिए, क्योंकि वो उनसे पूछती थी दादी जी, तो जो लेखक हैं वो जवाब भी देते थे और उन्हें बताते थे अंग्रेज़ी के कुछ शब्द।
I would tell her words, अंग्रेजी के शब्द, एंड लिटिल थिंग्स, और छोटी छोटी चीज़ें भी बताता था वेस्टर्न साइंस एंड लर्निंग के बारे में, यानी जो पाश्चात्य विज्ञान था उसके बारे में मैं छोटी छोटी बातें उनको बताता था। अब वो बताते जो थे उसमें वो क्या क्या चीज़ें उन्होंने बताई। The law of gravity, Archimedes principle, the world world being round etcetera. तो उसने उनको समझाने की कोशिश करी कि देखो विज्ञान में पढ़ता हूँ, उसमें गुरुत्वाकर्षण के नियम होते हैं, ग्रेविटी के नियम होते हैं, एक आर्किमिडीज़ का सिद्धांत जो हमें स्कूल में पढ़ाया वो भी मैंने उनको समझाने की कोशिश करी। उसके बाद में द वर्ल्ड बीइंग राउंड, मैंने उनको ये भी बताने की कोशिश करी कि जो पृथ्वी है वो गोल है, इस तरह की बातें मैं एटसेट्रा यानी आदि सब बातें मैं उनको बताता था। दिस मेड हर अनहैप्पी, और इससे वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाया करती थी। और इन बातों से दुखी क्यों हो जाती थी? She could not help me with my lessons, क्योंकि उनको ये लगता था कि अब वह मेरे पाठों में मेरी मदद नहीं कर सकती थी, क्योंकि इन सब चीज़ों के बारे में उन्हें नहीं पता था। She did not believe in the things they taught at school, English school. अब उनके मन में एक बात और चल रही थी, वो ये सोचती थी कि अंग्रेजी स्कूल में जो बातें वो हमें सिखाते हैं उन पे वो विश्वास भी नहीं करती थी। एंड वॉज डिस्ट्रेस्ड, डिस्ट्रेस्ड का मतलब होता है दुखी होना, वो दुखी हो जाती थी। That there was no teaching about God and scriptures, क्योंकि उनको ऐसा लगता था कि कैसा स्कूल है, ये लोग तो भगवान के बारे में यानी गॉड के बारे में और स्क्रिप्चर्स के बारे में तो कुछ पढ़ाते ही नहीं हैं। उनको ऐसा लगता था कि गॉड के बारे में यानी भगवान के बारे में और स्क्रिप्चर्स के बारे में वो कुछ भी, यानी स्क्रिप्चर्स मतलब होता है धार्मिक ग्रंथ, उनके बारे में तो कोई शिक्षा ही नहीं देते, तो वो थोड़ी दुखी हो जाती थी। One day I announce that we were being, एक दिन मैंने घोषणा करी, मैंने सबको बताया कि that we were being given music lessons, की मैं बड़ा खुश होके, कवि लेखक कहते हैं कि मैंने अपने घर पे ये बताया कि अब हमारे को स्कूल में संगीत की शिक्षा भी दी जा रही है। और she was very disturbed, और ये सुनकर जो दादी जी थी इसको सुनकर वो बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई, यानी घबरा गई। To her music had levied associations, क्योंकि उनके मानने के अनुसार, मतलब जैसा उनको लगता था उनकी समझ के अनुसार, पहले तो वो घबरा गई और उनको ये लगा कि उनके लिए तो संगीत संबंध जो है वो एक दुष्टता व कामुकता से संबंध रखता था, यानी ये खराब चीज़ थी। ये अगर कोई संगीत सीख रहा है तो वो दुष्टता की तरफ बढ़ेगा और कामुकता के बारे में सीखेगा, उनको ऐसा लगता था। It was the monopoly of harlots and beggars and not meant for gentle folk. और उनको ये लगता था कि ये तो केवल वैश्याओं का, हैरलॉट मतलब होता है वैश्याएँ और बेगर का मतलब होता है भिखारी। उनको लगता था कि ये तो जो संगीत वगैरह है ये सब तो सिर्फ वैश्याओं का और भिखारियों का ही एकाधिकार है, उनको ही इस मोनोपोली का मतलब होता है एकाधिकार, यानी उनको ही ये सब चीज़ें शोभा देती हैं। हम जैसे जेंटल फोक, जेंटल फोक का मतलब होता है भद्र जो जनसमूह होता है उसमें उन लोगों को ये सब चीज़ें शोभा नहीं देती। She said nothing but her silence meant disapproval. हालांकि she said nothing कि इस बात पर फिर उन्होंने कुछ आगे तो नहीं कहा, वो चुप रही, पर उनके चुप रहने का मतलब ये था कि ये उनकी अस्वीकृति थी, यानी डिसअप्रूवल था। वो इस चीज़ को अप्रूव ही नहीं कर रही थी कि मैं संगीत सीखूं। She rarely talk to me after that. और उसके बाद वो बहुत ही कम, यानी कभी कभी ही बहुत मुश्किल से मुझसे बात किया करती थी। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण था हमारे बीच में दूरी आने का। आगे देखते हैं, When I went up to university, फिर अब लेखक कहते हैं कि when I went up to university, यानी जब मैं विश्वविद्यालय में पढ़ने के लिए गया, I was given a room of my own, तो वहाँ पे मुझे मेरे लिए खुद के लिए कमरा दिया गया। The common link of friendship was snapped, और हमारे बीच में जो एक सामान्य सी जो कड़ी थी दोस्ती की, वो एक झटके में ही टूट गई। My grandmother accepted her seclusion with resignation, यानी कि अब मेरी जो माँ, दादी माँ थी, उन्होंने अब my grandmother accepted, accepted का मतलब होता है मान लेना। अब मेरी दादी माँ जो है उन्होंने मान लिया था हर सेकल्शन एंड रेजिग्नेशन की, मैं अब उनके साथ नहीं रहूँगा। तो वो जो समर्पण की भावना थी और वो जो एकांतवास अब जो उनको मिला, उसको उन्होंने स्वीकार कर लिया। She rarely left her spinning wheels, और अब वो क्या करती थी, वो बहुत ही मुश्किल से कभी कभार कभी कभी ही अपने चरखे को चलाना बंद करती थी। स्पिनिंग व्हील मतलब होता है चरखा, टू टॉक टू एनीवन, किसी से बात करने के लिए, यानी उन्होंने अब अपने आप को चेंज कर लिया। अब वो सिर्फ अपना चरखा चलाने में ध्यान देती थी और कभी-कभी उसको रोक के किसी से मुश्किल से ही बात किया करती थी। From sunrise to sunset she sat by her wheel spinning and reciting prayers. अब वो उनका दिनचर्या बदल गई। वो अब क्या करती थी, सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त तक, यानी सुबह से लेकर शाम तक वो अपने चरखे के बगल में बैठी रहती थी, उसको काटती रहती थी और अपने भजनों को गाती रहती थी। रिसाइटिंग यानी गाना, प्रेयर्स यानी प्रार्थनाएं, प्रार्थनाएं जो है उनको गाती रहती थी। Only in only in afternoon she relaxed for a while to feed the sparrows. यानी कभी कभार केवल दोपहर में, मतलब तीसरे पहर में यानी आफ्टरनून में कभी कभार वो जो स्पैरोज थी यानी जो गोरैया थी उनको दाना खिलाने के लिए दोपहर में वो थोड़ा सा समय आराम करती थी। She relaxed, relax मतलब होता है आराम करना। और while she sat in the veranda breaking the bread into little bits, और जितने समय वह रोटी को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ते हुए बरामदे में बैठी रहती थी, hundreds of little birds collected round her creating a veritable bedlam of chirpings. और उतने समय में हंड्रेड्स यानी सैकड़ों की संख्या में छोटी छोटी चिड़िया जो है अपनी वास्तविक जो उनकी सचमुच की जो चहचहाट का जो शोरगुल था वो करते हुए वहाँ पर इकट्ठी हो जाती थी। बेडलम्स ऑफ चिर चिर्पिंग्स का मतलब होता है कि उनकी जो चहचहाट थी, जो वास्तविक चहचहाट थी, वेरिटेबल यानी वास्तविक चहचहाट जो थी उसको करते हुए वहाँ पे आके बैठ जाती थी। Some came and perched on her legs, others on her shoulders. अब वो जो चिड़िया गोरैया की आती थी उनमें से some came and perched on her legs, उनमें से कुछ तो उनकी टांगों पर बैठ जाती थी, अदर्स ऑन हर शोल्डर्स, बाकी उनके कंधे पर बैठ जाती थी। Some even sat on her head, कुछ उनके सिर पर भी बैठ जाती थी। She smiled but never shooed them away, वो मुस्कुराती थी लेकिन कभी भी उनको, शूट का मतलब होता है भगाना, कभी भी शू शू करके उनको भगाती नहीं थी। It used to be the happiest half hour of the day for her, और यह उनके लिए दिन का सबसे ज़्यादा अधिक खुशी का आधा घंटा हुआ करता था। आगे देखते हैं, when I decided to go abroad for further studies. अब जो लेखक हैं वो कहते हैं कि जब मैंने आगे की पढ़ाई करने के लिए, डिसाइडेड का मतलब होता है निश्चय किया, टू गो अब्रॉड, अब्रॉड मतलब होता है विदेश में या आगे बाहर पढ़ने के लिए जाने के लिए, फॉर फर्दर स्टडीज़, फर्दर यानी आगे के अध्ययन के लिए, I was sure, मुझे पूरा विश्वास था, My grandmother would be upset, कि मेरी दादी जी जो है वो बहुत परेशान हो जाएंगी, अपसेट हो जाएंगी यानी परेशान हो जाएंगी। It would be away for five years, क्योंकि I would be away for five years, कि मैं पाँच साल के लिए उनसे दूर रहूँगा, क्योंकि वो मुझसे बहुत लगाव था उनका। And at her age one could never tell, और जो उनकी उम्र चल रही थी, जो मेरी जो दादी माँ की जो उम्र है उसमें आ, कोई भी कह नहीं सकता। But my grandmother could, कि आ, वह यहाँ तक कि बिल्कुल भावुक हो जाती थी। और वो ये कहते हैं कि कोई कुछ भी नहीं कह सकता, पर मेरी दादी माँ कह सकती थी। क्या कह सकती थी, यानी वो थोड़ा हिचकिचाते हुए बोल रहे हैं क्योंकि वो काफ़ी एजेड थी, तो उनको लग रहा था कि जब तक मैं आऊँगा तब तक पता नहीं दादी माँ रहेंगी या नहीं रहेंगी। कहने का मतलब वही है, at her age one could never tell, यानी उनकी उम्र में कोई नहीं बता सकता। But my grandmother could, लेकिन मेरी दादी माँ बता सकती थी। She was not even sentimental, क्योंकि वह बिल्कुल भी भावुक नहीं हुई ये सुन के कि मैं जा रहा हूँ। She came to leave me at the railway station, वो आई, केम टू लीव मी, मुझे छोड़ने के लिए रेलवे स्टेशन तक आई। But did not talk और शो एनी इमोशन, लेकिन उन्होंने ना ही तो कोई बात की और ना ही कोई भावुकता प्रदर्शित की, इमोशन यानी भावुकता दिखाना। Her lips moved in prayer, बस खाली उनके जो होठ थे वो प्रार्थना में चलते जा रहे थे। Her mind was lost in prayer, और उनका जो दिमाग है, जो मस्तिष्क है, वो प्रार्थना में खोया हुआ था। Her fingers were busy telling the beats of her rosary, और जो उनकी उंगलियां थी वो भजन माला के जो मनके होते हैं, गोल गोल जो माला के अंदर लगे हुए होते हैं, उनको जपने में व्यस्त थी। रोजरी को यानी जो माला थी उसको फेरे जा रही थी। Silently she kissed my forehead, उसके बाद में उन्होंने बिना कोई आवाज़ किए शांति से मेरा माथा चूम लिया। And when I left I cherish the most imprint as perhaps the last sign of physical contact with us. और अब वो ये कहते हैं जब उन्होंने मेरा माथा चूमा तो जब मैं वहाँ से चला तो मैं उनके वो जो चूमने का जो नम स्पर्श था होठों को का, उसको अपने मन में संजोए रहा रखा मैंने, जैसे कि वह हम दोनों के बीच में शारीरिक स्पर्श का एकदम लास्ट चिन्ह था। मतलब लेखक को लगा कि शायद अब दोबारा जब वो लौट के आएंगे तो उनको उनकी दादी शायद नहीं मिलेंगी, तो ये आखिरी स्पर्श होगा उनका उनकी दादी के साथ, ऐसा वो उनको महसूस हुआ। But that was not so, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। That was not so. After five years, पाँच साल के बाद में आई केम बैक होम, मैं वापस घर आया।
वो कहते हैं ऐसी बात तो नहीं थी। पाँच वर्षों के बाद जब मैं घर वापस आया and was met by her at the station, तो मैं उनसे स्टेशन पर वहाँ मिला। She did not look a day older, यानी जब मैं पाँच वर्षों के बाद जब घर वापस आया और वह स्टेशन पर ही मेरा आवभगत करने के लिए, मुझे लेने के लिए, मिलने के लिए आई थी, वह एक दिन को भी पहले की अपेक्षा ज़्यादा बूढ़ी दिखाई नहीं दे रही थी। मतलब जैसी थी वैसी ही अब लग रही थी। She still had no time for words, लेकिन उनके पास बोलने के लिए समय नहीं था। And while she clasped me in her arms I could hear her reciting her prayers. और जब उनके पास बोलने के लिए मेरे समय भी नहीं था, लेकिन जितने समय तक वह मुझे अपने आ, कहते हैं ना आलिंगन में लेना, यानी जब उन्होंने मुझे गले लगाया, बांधे रखा, तो उनकी जो प्रार्थना थी वो बोले जा रही थी, मैं उनको सुन सकता था। Even on the first day of my arrival, यानी मेरे वहाँ पहुँचने, यानी जब मेरा आगमन हुआ, यहाँ तक कि मेरे आगमन के पहले दिन भी, on of my arrival her happiest moments were with her sparrows, यानी कि मैं इतने दिनों के बाद में आया था तो मेरे आगमन के प्रथम दिन में भी उनको सबसे ज़्यादा खुशी किस समय मिली, वो क्षण था उन गौरैया चिड़ियाओं के साथ, यानी whom she fed longer with the frivolous rebukes, जिन गौरैयाओं के साथ ही जिनको कि वह बहुत देर तक और निरर्थक डांट फटकार लगाते हुए दाना खिलाती रही। फ्रेवलस रिब्यूक्स, रिब्यूक्स मतलब होता है डांटना, और निरर्थक फालतू में ऐसे डांट डांट हल्का फुल्का डांटते हुए उनको खाना खिलाना। In the evening I chase change in the evening a change came over her, और फिर शाम के समय उनमें एक परिवर्तन आ गया। अब वो परिवर्तन क्या था? She did not pray, सबसे पहली बात कि उन्होंने प्रार्थना नहीं गाई। She collected the women of the neighbourhood, और उन्होंने कलेक्टेड का मतलब होता है इकट्ठा कर लिया, वुमेन यानी औरतों को और नेबरहुड यानी पड़ोस की, पड़ोस की औरतों को उन्होंने इकट्ठा कर दिया। गॉट एन ओल्ड ड्रम, और एक पुराना ढोल वो लेके आ गई। एंड स्टार्टेड टू सिंग, और पुराना जो ढोलक था उसको ला के और उन्होंने गाना शुरू कर दिया। फॉर सेवरल आवर्स, यानी काफ़ी घंटों तक, कई घंटों तक वो गाती रहती। She thumped the sagging, thumped का मतलब होता है कि उसको अपने हाथों से थपकियों से बजाना। The sagging skins of the dilapidated drum, dilapidated drum का मतलब होता है कि जो ड्रम था, जो ढोलक था, उसको जब वो बजा रही थी तो उसकी जो ऊपर की जो स्किन थी, यानी जो जिस चीज़ का ड्रम बना होता है जिसको हम थप थप करके बजा बजाते हैं, वो जो ढोलक होता है, वो झोलदार चमड़े जैसा हो गया था, यानी जो उसका चमड़ा था बजाने वाला वो झोलदार हो गया था। Skin of a dilapidated drum का मतलब होता है झोलदार, यानी जो ढीली पड़ जाती है ना स्किन उसकी ड्रम की, उस ड्रम को वो बजा रही थी। And sang for the home coming of warriors, और उन्होंने गाना, योद्धाओं को जब घर वापस आते हैं तो उस समय जो गीत गाते हैं वो सारे गीत उन्होंने गाए। We had to persuade her to stop to avoid over steering straining. तो यानी कि अब हम लोगों को उनको ओवर स्ट्रेनिंग का मतलब होता है बहुत ज़्यादा तनाव, अवॉइड का मतलब होता है बचाना। To we had persuade her to stop, यानी हमने उनसे विनती करी कि अब आप इसको बजाना बंद कर दो, बहुत ज़्यादा तनाव से बचाने के लिए हमने रोकने के लिए उन्हें समझाया बुझाया, राज़ी करना पड़ा। हमने उस उनको परसुएडेड यानी हमने पहल करके उनको रोका कि अब आप इसको बंद कर दो, नहीं तो आपको तनाव हो जाएगा। That was the first time since I had known her that she did not pray. अब जो लेखक हैं वो कहते हैं कि उस समय ये पहला मौका था, अवसर था जब उन्हें मैंने प्रार्थना करते हुए नहीं देखा। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, she was taken ill, यानी अब अब जब वो पहले दिन उन्होंने इतना वो ड्रम वगैरह बजाया, थक गई होंगी, तो वो क्या अगली सुबह सुबह जब हुई तो वो काफ़ी बीमार लग रही थी। The next morning she was taken ill, यानी अगली सुबह वो बीमार पड़ गई। It was a mild fever and the doctor told us that it would go, यानी वो हल्का बुखार था और डॉक्टर ने हमें बताया कि वो चला जाएगा। But my grandmother thought, लेकिन मेरी दादी माँ जो थी वो कुछ और ही सोचती थी। उन्होंने सोचा कि डिफरेंटली, वो अलग तरीके से सोचती थी। She told us that her end was near, और उन्होंने हमें बताया कि उनका जो अंत समय है वो आ गया है, निकट ही है। And she said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life she had omitted to pray, she was not going to waste any more time talking to us. तो उन्होंने कहा क्योंकि उनके जीवन का ये लास्ट समय आ गया है, अंतिम समय आ गया है, few hours before the close, यानी उनकी मरने से थोड़ा समय पहले ही, अंत समय आने से पहले ही उन्होंने प्रार्थना करना छोड़ दिया था और वह हमसे बातचीत करने में भी अपना समय जो है वो ख़राब नहीं करना चाहती थी। She had omitted to pray, omitted to pray का यह मतलब होता है उन्होंने प्रार्थना करना छोड़ दिया अंत समय से पहले। And she was Not going to waste any more time talking to us, और वो कहती हैं कि अब हमसे बातचीत करने में भी वो अपना और ज़्यादा समय ख़राब नहीं करना चाहती। वी प्रोटेस्टेड, हमने इस चीज़ का विरोध किया, प्रोटेस्ट का मतलब होता है विरोध किया, but she ignored our protest, लेकिन उन्होंने हमारे इस प्रोटेस्ट को नज़रअंदाज कर दिया। इग्नोर्ड मतलब नज़रअंदाज कर दिया। शी ले पीसफुली, और वो शांतिपूर्वक बिस्तर पर लेट गई, in her bed praying and telling her beads, और अब बिस्तर पर लेटी हुई वापस प्रार्थना करती रही, यानी राम नाम भजन जो है वो गाती रही। Even before we could suspect, यानी कि इससे पहले कि हम कोई आशंका कर सकते, हर लिप्स स्टॉप्ड मूविंग, उनके होठ जो थे वो हिलना बंद हो गए, एंड रोजरी फेल, और उनकी जो मनकों की जो माला थी वो गिर गई, फ्रॉम हर लाइफलेस फिंगर्स, यानी उनके होठ चलना बंद हो गए और उनकी निर्जीव उंगलियों से जो माला थी वो नीचे गिर गई। A peaceful pallor of spread on her face and we knew that she was dead. और उनके जो चेहरे पर एक शांतपूर्ण पीलापन सा छा गया और हम समझ गए कि उनकी मृत्यु हो गई है। We lifted her off the bed, अब हमने उनको, we lifted her off the bed, अब हमने उनको बिस्तर पर से नीचे उतारा। एज इज़ कस्टमरी, जैसा कि रिवाज है, उन laid her on the ground and covered her with red shroud, और हमने रीति रिवाज के अकॉर्डिंग ही उनको ज़मीन पर लेटा दिया और लाल कफन से उन्हें ढक दिया। श्राउड यानी कफन। आफ्टर अ फ्यू आवर्स, उस कुछ घंटों के बाद में, ऑफ मॉर्निंग, विलाप करने के कुछ घंटों के बाद में, we left her alone to make arrangements for her funeral. हमने उनको कुछ घंटे विलाप करने के बाद में उनको अकेले छोड़कर हम उनके शव दाह यानी दाह संस्कार करने की व्यवस्था में लग गए। अरेंजमेंट यानी व्यवस्थाएं। In the evening we went to her room, और शाम को जब हम उनके कमरे में गए, with a crude stretcher to take her to be cremated, और जब हम आ, शाम को हम अर्थी लेकर उनके कमरे में गए तो उनके दाह संस्कार के लिए जब हम उन्हें लेके जाना चाहते थे, cremated, to take her to cremated, दिया क्रीमेटेड मतलब दाह संस्कार के लिए। द सन वॉज सेटिंग, सूर्य जो है वो अस्त हो रहा था, and had lit her room and veranda with a blaze of golden light, और उनके कमरे में बरामदे में सुनहरी रोशनी की किरणें जो हैं वो प्रकाशित हो रही थी गोल्डन लाइट के साथ। We stopped half way in the courtyard, और हम प्रांगण के आधे रास्ते में ही रुक गए। ऐसा क्या हुआ कि उन लोगों को रुकना पड़ा?
ऑल ओवर द वरांडा, क्योंकि उन्होंने देखा कि जो पूरा बरामदा था उसमें, and in her room right up to where she lay dead and stiff wrapped in the red shroud, यानी कि हमने देखा कि पूरे बरामदे में, यानी संपूर्ण बरामदे में, उनके कमरे में ठीक उस स्थान तक जहां वह अभी तक लाल कफन से ढकी हुई मृत पड़ी हुई थी, बहुत सारी हज़ारों की संख्या में चिड़िया गौरैया जो थी वो वहाँ फर्श पर, ज़मीन पर इधर उधर बिखरी हुई सी बैठी हुई थी। और thousands of sparrows sat scattered on the floor, ज़मीन पर वो फैल के बैठी हुई थी। देयर वॉज नो चिर्पिंग, सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी वो ये थी कि वो चारों की तरफ फैली हुई थी और वहाँ पे कोई भी तरह की वॉज नो चिर्पिंग, ये इम्पोर्टेंट है, चहचहाट की कोई आवाज़ नहीं निकाल रही थी, सब शांति से बैठी थी। We felt sorry for the birds and my grandmother fetched some bread for them. तो we felt sorry for the birds, अच्छा हमें उन पक्षियों के लिए बहुत बुरा लग रहा था। And my mother fetched some bread for them, तो मेरी माँ जो है उन पे उनके लिए कुछ थोड़े रोटी के टुकड़े लेकर आई। She broke it into small crumbs, और उन्होंने उनको छोटे छोटे टुकड़े किए। The way my grandmother used to, जैसे कि मेरी दादी जी किया करती थी। And threw it to them, और उनके उनको खाने के लिए उनकी तरफ उनको बढ़ाया, फेंका। The sparrows took no notice of the bread, लेकिन उन गौरैया चिड़ियों ने रोटी के टुकड़ों की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया, नो नोटिस, कोई ध्यान नहीं दिया। When we carried my grandmother's corpse off, और जब हमने अपनी दादी माँ के शव को जब हम लेकर चले, दे फ्लू अवे क्वाइटली, तो वो चुपचाप उड़कर चली गई। नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, the sweeper swept the bread crumbs into the dustbin, तो जो स्वीपर था उसने, यानी जो सफाई करने वाला जो व्यक्ति था, उसने झाड़ू लगाने के समय देखा कि वो रोटी के टुकड़ों को वहाँ से झाड़ कर कूड़ेदान में डाल गया। तो देखा हमने कि किस तरह से दादी जी की मृत्यु के बाद में कितना दुखी हुई वो गौरैया चिड़िया। उनको भी पता था कि अब वो हमारे बीच में नहीं रही, तो वो भी अपनी श्रद्धांजलि देने के लिए वहाँ पे आई थी और बिल्कुल चहचहाट नहीं करी थी। यानी हमें ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि जिस तरह मनुष्य होते हैं संवेदनशील होते हैं, वैसे ही पशु पक्षी और जानवर भी बहुत संवेदनशील होते हैं, वो सब चीज़ों को समझते हैं। और देखिए किस तरह से उन्होंने अपनी श्रद्धांजलि दादी माँ को दी। तो बच्चों कैसा लगा आपको ये चैप्टर, आप लोग बताएं फटाफट। अगर आपको चैप्टर अच्छा लगा है तो आप लोग थम्स अप कर सकते हैं, जिससे कि मुझे आइडिया हो जाएगा कि आपको चैप्टर अच्छा लगा है। चूँकि क्लास हमारी काफ़ी लंबी हो गई है तो बच्चों हम कल फिर मिलेंगे कल की live class में। तब तक आप लोग पढ़ते रहिए और अगर किसी बच्चे को कुछ क्वेरी है, कुछ पूछना चाहता है तो वो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं उनके कमेंट्स के जवाब कल की क्लास में आपको ज़रूर दूंगी। अभी मुझे तैयारी करनी है नेक्स्ट क्लास की, तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने क्लास इतने अच्छे से अटेंड करी और आपके सारे कमेंट्स भी मैं देखती रहती हूँ बीच बीच में पढ़ाते पढ़ाते, और कुछ के मैंने जवाब भी दिए हैं तो आप देख लीजिएगा। कैसी लगी आप लोगों को क्लास ज़रा बताइए हम सब करके फटाफट, फिर हम एक मिनट बाद में क्लास को ख़त्म करेंगे। और जाने से पहले जो बच्चे नए हैं वो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you. चलती हूँ, bye bye, have a nice day.